तो जैसा कि आपको मुझे देख के समझ आ ही गया होगा कि जो ठंड है मेरे इलाके में काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, जो टेम्परेचर अभी अराउंड शायद वन डिग्री सेल्सियस है बाहर का जो टेम्परेचर है। तो आ, काम ज़्यादा करने को है नहीं, तो मुझे लगा कि काफ़ी टाइम है तो कुछ हट के जो हम लीग्स और जो मैचेस हम डेली डिस्कस करते ही हैं उससे थोड़ा सा हट के हम कुछ, क्योंकि हमारे जो चैनल का मोटिव है Indian football को भी हम बहुत ज़्यादा अच्छे से डिस्कस, थरोली डिस्कस करना चाहते हैं, तो मुझे लगा कि क्यों ना उसकी शुरुआत की जाए, Indian football के बारे में थोड़ा कुछ कंटेंट बनाया जाए। तो शुरू करते हैं, बिल्कुल स्क्रैच से शुरू करते हैं। पहले Indian foot club football को फॉलो करने से पहले उसको समझते हैं कि Indian football का स्ट्रक्चर किस तरह से है, क्लब्स किस तरह से, लीग्स जो हैं India में हैं, वो बाकी जो लीग्स जो हम देखते हैं, जिनको हम फॉलो करते हैं, जिनकी टीम्स को हम देखते हैं, जैसे मैनचेस्टर यूनाइटेड है, मैनचेस्टर सिटी है, लिवरपूल है, चेल्सी है, ये सब टीम्स इतनी बड़ी बड़ी टीम्स हैं, ये जो लीग्स खेलती हैं उससे हमारी लीग कितनी अलग है, क्या उसमें चेंजेस लाने की ज़रूरत है, क्या चेंजेस उसमें होने वाले हैं और किस तरह से ये लीग को बेहतर बना सकते हैं हिंदुस्तान में, ताकि हिंदुस्तान का फुटबॉल भी एक अच्छा फुटबॉल बन के सामने आए। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि India में लीग सिस्टम है क्या। India में इस टाइम पे जो हम सबको मालूम है सबसे टॉप की जो टीम लीग है उसे हम कहते हैं Indian super league. Hero Indian super league India की टॉप लेवल की लीग है, वो सबसे ऊपर जो माना जाता है, उसका जो जो दर्जा दिया जाता है उसको टायर वन की लीग माना जाता है। ये उस तरह से है जिस तरह से अगर आप इंग्लैंड में चले जाएंगे तो वहाँ पे ईपीएल यानी कि English Premier League है, अगर आप स्पेन में चले जाएंगे वहाँ पे La Liga है। ये वो टीम्स है जिसमें Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Chelsea, इस तरह की टीम्स जिस क्लब्स में खेलती हैं वो टायर वन की लीग्स होती हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा डिफरेंस है हमारी टायर वन की लीग में और जो बाहर की टायर वन की लीग है। जो बाहर की टायर वन की लीग्स हैं वो ओपन लीग्स हैं, मैं समझाऊंगा ये क्या होता है। और जो हमारी टायर वन की लीग है वो क्लोज्ड लीग है। अब ओपन लीग्स में क्या होता है कि अगर आप उस लीग में ख़राब प्रदर्शन करते हैं, अगर आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं और आप लास्ट में पॉइंट्स टेबल के अंत में ख़त्म करते हैं, तो आप उस लीग से रेलीगेट कर दिए जाते हैं, आपको वहाँ से निकाल दिया जाता है और आपको एक लोअर लेवल की लीग जाके खेलना पड़ता है। लेकिन हिंदुस्तान में जो ISL है वो एक क्लोज लीग है। एक बार आप वहाँ पे एंटर कर जाते हो तो जब तक आपके पास ओनरशिप है, जब तक आपके पास पैसा है उस लीग में सस्टेन करने के लिए, आपको वहाँ से कोई भी नहीं निकालता है। ये बहुत हद तक आईपीएल के जैसा है, एक क्लोज लीग है। और क्लोज लीग होने का सबसे बड़ा नुकसान जो होता है वो ये होता है कि कॉम्पिटिटिवनेस उस लीग की बहुत घट जाती है।
जो टीम्स बहुत अच्छा करती, कर रही होती हैं या फिर जो टीम्स स्टार्टिंग में बहुत ख़राब प्रदर्शन कर देती हैं, उनमें वो फाइटिंग स्पिरिट ख़त्म हो जाता है, क्योंकि कुछ उसका सिग्निफिकेंस नहीं है। अगर आप बॉटम में भी ख़त्म करते हो तो क्या ही हो जाएगा, आप लीग में तो रहने ही वाले हो ना, अगले साल फिर खेलोगे उसी लीग को। लेकिन अगर ये लीग सिस्टम हमारा भी ओपन हो जाए तो जो बॉटम लेवल की टीम्स है वो भी आखिरी मैच तक लड़ाई करेंगे, आखिरी मैच तक वो रेलीगेशन से बचने की कोशिश करेंगे, राइट। वहीं हमारे देश में सेकंड लेवल की लीग, जिसको टायर टू की लीग कहा जाता है, उसका नाम है I-League. I-League बहुत पुरानी एक लीग है और ये ISL के आने से पहले India की टायर वन की लीग मानी जाती थी, लेकिन अब ये टायर टू की लीग है और ये लीग ओपन लीग है, जस्ट लाइक प्रीमियर लीग और La Liga. जिस तरह से बाहर की लीग्स हैं उसी तरह से ये लीग ओपन लीग है, इसमें रेलीगेशन होता है, आप समझ रहे हैं। तो ये लीग जो है परफेक्टली फुटबॉल का जो बाहर भी स्ट्रक्चर है उसको रेप्लिकेट करके बनाई गई है, लेकिन जो ये है ये अभी टायर टू की लीग बन चुकी है। इसके बाद टायर थ्री में हमारे पास I-League 2 करके आता है। जो भी टीम्स I-League के बॉटम में ख़त्म करती हैं वो उनको I-League 2 खेलना पड़ता है अगले साल। तो ये रेलीगेशन का सिस्टम है जिससे टीम्स नीचे आती हैं। जो I-League में बॉटम में ख़त्म करती हैं वो लीग सिस्टम से बाहर होकर उनको स्टेट्स की लीग्स में खेलना पड़ता है। तो ये उनको एक तरह से ख़राब प्रदर्शन करने की सज़ा दी जाती है, उनको एक पेनल्टी पे करनी पड़ती है एक लोअर लेवल की लीग खेल के एक पूरे साल के लिए। तो इसलिए वो टीम्स बहुत ज़्यादा कंपटीशन उनमें आ जाता है और बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव कैपेसिटी जो बढ़ जाती है लीग की। अब जो कंसर्न है वो ये है कि जो ISL है अगर वो भी ओपन लीग हो जाए तो उसकी जो क्वालिटी है वो Indian football की क्वालिटी थोड़ी बढ़ जाएगी। ऑल India football federation की तरफ से कुछ ऐसे बयान आए हैं, कुछ एक्सपर्ट्स भी ये बोल रहे हैं कि शायद 2024 से ISL एक ओपन लीग हो जाए। India का एक पूरा लीग स्ट्रक्चर बनने जा रहा है जिसमें ISL को टॉप लीग माना जाएगा, उसमें जो सबसे ख़राब प्रदर्शन करेंगे उनको I-League में भेजा जाएगा, उसमें जो ख़राब परफॉर्म करेंगे उनको I-League 2 में भेजा जाएगा और जो उसमें भी ख़राब प्रदर्शन करेंगे उनको स्टेट की छुटपुट लीग्स खेलनी पड़ेंगी। तो ये एक बहुत वेल एस्टेब्लिश स्ट्रक्चर जो है वो बनने जा रहा है जो शायद 2024 तक एग्जिस्टेंस में आ जाए। हम होप करते हैं कि ऐसा हो ताकि हमारी जो फुटबॉल की क्वालिटी है वो भी बढ़े। दूसरा एक मेजर कंसर्न है कि Indian football जो है उसमें जो लीग्स हैं उसमें फॉरेनर प्लेयर्स भी खेलते हैं, राइट। और वो फॉरेनर प्लेयर्स क्या करते हैं, जो मेजर पोजीशंस होती हैं, जैसे स्ट्राइकर्स होते हैं, जो मेन स्ट्राइकर्स होते हैं, जो सेंटर बैक्स होते हैं, जो बड़ी बड़ी पोजीशंस होती हैं उनमें वो लोग खेलते हैं। और सिंस लीग्स में टीम्स को जीतना होता है, वो लीग टीम्स जो हैं वो उन प्लेयर्स को उन पोजीशंस पे खिलाती हैं और उसकी वजह से Indian प्लेयर्स को अपना वहाँ पे आके परफॉर्म करने का मौका नहीं मिलता है as a striker, as a As a centre back, as a centre midfielder, ये सब जो बड़ी बड़ी पोजीशंस है, विंगर्स की पोजीशन भी कई बार, मतलब जो भी क्रूशियल पोजीशन होती है उसमें जो है वो फॉरेन के प्लेयर्स खेलते हैं। तो ऑल India football federation का कहना है कि जो टायर टू, टायर थ्री और टायर फोर की जो leagues हैं, जबकि I-League 2 और जो स्टेट की leagues हैं, उसमें शायद अब इंटरनेशनल प्लेयर्स को उतना ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा खेलने के लिए, उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाएंगी ताकि Indian टैलेंट को भी अपने आप को रिप्रेजेंट करने का मौका मिले, खुद वहाँ पे खेलने का मौका मिले और इम्प्रूव करने का पूरा मौका मिले। अगर ये चीज़ हो जाती है तो Indian football जो है वो काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। साथ ही साथ आपने देखा होगा कि जैसे भी बहुत बड़ी बड़ी leagues, premier leagues, La Liga, जो European leagues हैं, वो जो उनकी जो टॉप टीम्स होती हैं उनको बेनिफिट भी होता है, उन्हें European चैम्पियनशिप्स खेलने का मौका मिलता है, जैसे कि यूएफा चैम्पियंस लीग, उसमें प्रीमियर लीग की टॉप फोर की टीम्स खेलती हैं। वैसे ही एशिया में भी ए एफ सी करके एक टूर्नामेंट होता है जिसमें आ, हमारे जो एशिया के अलग अलग कंट्रीज़ की जो क्लब्स होते हैं वो खेलते हैं। तो जब ये पिरामिड स्ट्रक्चर बन जाएगा तो ISL की जो टॉप टीम्स होंगी वो उन चैम्पियनशिप्स में एशिया में India को रिप्रेजेंट करने के लिए जाएंगी। अभी भी ISL और I-League दोनों में से थोड़ी थोड़ी टीम्स को लिया जाता है, लेकिन अगर एक पिरामिड स्ट्रक्चर जब बन जाएगा तो सिर्फ ISL की टॉप टीम्स को आगे भेजा जाएगा, जो कि एक अच्छा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट ये है कि because there are two leagues, एक ओपन लीग है, एक क्लोज लीग है, ISL और I-League दोनों ऑलमोस्ट टायर वन की लीग मानी जाती हैं। तो उसमें टीम्स बढ़ गई हैं। I-League में लगभग बारह टीमें खेलती हैं और ISL में लगभग ग्यारह टीमें खेलती हैं। तो अगर ये टीम्स कंबाइन कर दी जाएँ और टॉप लेवल वन पे इन सबको खिलाया जाए तो एक ट्वेंटी टीम्स का एक अच्छा हमें भी स्ट्रक्चर जो कि बाहर एग्जिस्ट करता है, यूरोप या अफ्रीका में एग्जिस्ट करता है, वो हमें अपने India में भी देखने को मिले। तो ये जो है पूरा स्ट्रक्चर है हमारे देश का, और ये जो है वो चेंजेस सजेस्ट की गई हैं जो कि दो हज़ार चौबीस तक शायद Indian football में आ जाएंगी। और इसी तरह के अगर आप चाहते हैं कि हम कंटेंट बनाते रहें तो प्लीज़ प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, शेयर कीजिए हमारी वीडियोस को, अपने दोस्तों को बताइए कि Indian football के लिए भी अगर उनको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो एक चैनल है जहाँ पे वो ये न्यूज़ पा सकते हैं। तब तक के लिए हम अगली वीडियोस और बहुत सारी वीडियोस Indian football पे बनाने वाले हैं। आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और देखते रहिए the flag is up.